एक बालक था तो एक महात्मा जी के आश्रम में जाता, सिवा करता, सत्संगी सुरुता, बड़ा सत्संगी था, एक बार वो दो दिन नहीं आया, कहा रहे भाई तुम, महराज मेरी सगाई हो गई, महात्मा जी बड़ा अच्छा, लेकि अब तुम हम से गए, वो कुछ नहीं बोला, दो महिने बाद, पांच-छे दिन नहीं आया, काँ, काँ, बिवाह हो गया, तो माता पिता से गए, वो फिर चुपल रहे गया, सीन साल बाद फिर चार दिन नहीं आया, क्यों, आपके सेवक के घर बालक का जिन, अच्छा, बड़ा अपने आपसे भी गए, वो पीछे बाद, वहाराज समझ में नहीं आया, आप नाराज हो, नहीं, नाराज काई, बिलकुल अच्छा है, वह भी एक मारग है, प्रेय कि अरे, इसमें कोई गलत और सही की बात नहीं, दोनों ठीक है, अरे बड़े शहर में दो सड़कें होती है, एक बीच बाजार से जाती, एक बाईपास रोड जाता है, आगे जाके तो सड़कें ये कही होती है, तो दो ही है, जो विरक्त हैं, वो मानों संसार के सहर के बाईपास रोड से निकल गए, जो गिरहस्त हैं, वो बीच बाजार में विचारी जाम में फसते, धक्का, फक्का, खाते जैसे बना, वो ऐसे किसी तरह अपनी गाड़ी निकाल के ले गए, पर आगे तो सड़क ये कही होनी है, लेकि बड़ी बहादूरी है गिरहस्तों की, बाईपास रोड तो बैसे ही खाली पड़ा रहता है, चाहे कोई निकल दिया है, वो तो बनाई इसलिए कोई यंजट ना हो, यंजट तो उनका है जो प्रवर्ती के बाजार से निकलते हैं, तो महत्मा जी ने कहा कि भुरी बात नहीं, विवाह भी कोई बैसा थोड़े है, एक आदमी कहरा थे विवाह, देखो विवाह में चरित्र की प्रधानता हो, विवाह में धर्म की प्रधानता हो, विवाह में कर्तव्य की प्रधानता हो, विवाह में प्रेम का आदर्श हो, चरित्र का आदर्श हो, अर्यादा का आदर्श हो, तो विवाह है, विवाह मने व और जहां ना चरित्र ना कोई बासना और दुनिया भर के विक्रतियों से भरकर संबंद जुड़े तो बिवा नहीं होता वो भी आह होता जिसमें आह आह बनी रहे तो भगवार ने तो महत्मा जी ने का भाई तुमने विवा किया है तो वाह है पुले सो बात नहीं महराज आप कह रहे थे कि हम से गए माता पिता से गए अपने आप से गए मात मा जी बुले निंदा थोड़े की थे मैंने यह कहा था शगाई हो गई माने अब तुम हमारे रास्ते में नहीं आओगे तो हम से गए अब तुम्हारा मार्ग अलग है और बिवाए होने पर कहां कि माता के लिए हो जाए पेटे के लिए हो जाए बोला महाराज आप तो महात्माओं इसलिए कहते हो संसार में कितना लोग किसको चाहते हैं मुझसे पूछो महात्मा बोले तु सलसार में रहे महात्मा बोले बता दे समय आने पर पता लगेगा अच्छा ठीक है कई बरस बीत गए महात्मा बोले कभी बताएंगे फिर कई बरस बीत गए एक दिन पीछे पढ़ा बोले महराज बताओ मातमा बोले तुम इतने दिन हमसे योगा अभ्यास सीख रहा है योगा अभ्यास करना है सांस तो रोक लेता है भीतर भीतर चलती रहती है लोग समझते बंद है ऐसा अभ्यास मैंने कर लिया है तो बोले बस यही प्रियोग करना तू घर में जाके कल वो सौंस रोखके पड़ गया तो क्या हो गया क्या हो गया माता, पिता, परिवार सम्रोने लेगे क्या हो गया कई उपचार करने वाले आए पता ही नहीं अन्त में हो गया इनके गुरुजी को बुलाओ बाबाजी की पास जाता था साधू लोग तो ऐसी मौके पर याद आते हैं बुलाए संत जी आए अवो तो संत जी की पूरी योजना थी क्या हुआ गया यह तो गया बचा लो इसे किसी तरह संत ने कहा दुभाई मामला तो गंभीर है लेकिन एक कटोरा दूद मंगाओ पर कटोरा दूद है चीनी डालो इसे बढ़िया चीन महात्मा जी अब महले के लोग भी तमासा देखने आ गए कि क्या क्या होगा अब महात्मा जी ने वो चीनी ड़ला हुआ दूद का कटोरा ऐसे घुमाया उस पर ऐसे साथ अब कुछ आइसे जैसे मंत्र पर है पर बोले बस एक ही उपाए है क्या ये दूद का कटोरा जो पी ले वो मर जाएगा पर ये बच जाएगा बोलो कौन तई याद पिता ने रोते हुए का हम इसे चाहते तो बहुत में पर इतना नहीं चाहते अब उसकी उमर पूरी हो गई तो गया अब किसी के प्रारद में क्यों छेड़ चाल करें मा बोली मैं तो पी लेती महराज लेकिन मेरे जाने के बाद मेरे पती की सेवा कौन करें धर्म बिगाड़ जाए पत्नी से का कि बोली भगवान का विधान है उसमें कोई क्या कर सकता है मैं अपने माता पिता कि यहां चली जाओ अब महले वालों ने सुझा कि खिसको नहीं भाबा अपने को दूद दिखाएगा मना करते भी अच्छा नहीं सब तो महत्मा जी ने का कि हम पी ले अरे महाराज संत तो परुपकार के लिए होते हैं परुपकार बचनमन काया संत सुभाव सहिजर अपर इत्सर इस धर्म नहीं भाइए आप पी लिए पिर आगे पीछे कोई है यह नहीं नहीं रोने माराजा आप तो मरकर भी अमर हो जाएंगे आपकी समाधी बनवाएंगे मेला लगवाएंगे हर चाल और रो अब तो मात्मा जी जानते थे कुछ होने वाला तो है नहीं अब वो तो सब सुन ही रहा था पड़ा-पड़ा पीकर दूद संत ने लीनी एक डकार यहीं बोले उठ बेटा चल मेरे संग अब देख लिया संसा वेटा देख लिया संसा जने हमहार समझे थे गला अपना सजाने को वही अब नाग बन बैठे हमारे कार रखाने को देखो सबसे जादा दुखी आदमी को करती है आसा और जब आशा पूरी नहीं होती तो व्यक्ति छट पटाता है भागर होता है हमें इनसे ऐसी आसा नहीं थी अज़ा सोचता है कि गलती इनकी हमें इनसे ऐसी आसा गलती अपनी आसा ही क्यों थी वही तो परेशान करती है सोचों तनिक कावना अपनी जीवन में दुख सुक भरती है नहीं दूसरा दोसी कोई आशा ही निरास करती है छन भंगुर विसेयों से सुक का इस्थाई आधार नमांगो प्यार करो पर प्यार न मांगो प्यार करो पर प्यार न मांगो गैरों से क्या अपनों से भी सपनों का संसार न मांगो गैरों से क्या अपनों से भी सपनों का संसार न मांगो तुम्हें दिखाई देती है जो बसी हुई बसती यारों की दोके में मत आ जाना ये दुनिया है दुकानदारों की ब्योसाई से निश्चल मन का प्रेम भरा बेवहार न मांगो प्यार करो पर प्यार ना जिसने जगत बनाया जग में उसकी ही इच्छा चलती है बात कभी की अलग हमेशा दिल की दाल नहीं गलती है मुक्ती का उपाय सोचो कुछ भुक्ती का भंडार ना मांगो प्यार करो प्यार ना तो करें क्या जग को हरी का रूप समझ कर मन में भाव भगती का भर दो प्रव की सत्ता सिंध सरित सा अपना अहम विसर्जित कर दो छूट जाएगा रोना अपने होने का अधिकार ना मांगो प्यार करो प्यार ना देखो फलदाई वरक्षों को कितने नम्र रहा करते हैं फल वाले होकर पत्थर का कटिन प्रहार सहा करते हैं सीखो यह सनेह देकर के बदले में सतकार ना मांगो है अनेक में एक यही तो मिलता है उपदेश यहां सभी राम का रूप है पगले रंक और राजेस कहां इसी दृष्टी से स्थिष्टी बदल दो रिपु का भी प्रतिकार न मांगो प्यार करो पर प्यार न मांगो महत्मा जी ने कहा कि बेटा आसा रखी थी उसी का ये परिना इसलिए अपने आप संसार में रहने के लिए मना नहीं कि आसक्त होने के लिए मना किया आसा के कारण आसक्त हो जाते है यही आसा अटिको रहो अलि गुलाब के मूल होई हैं बहुरी वसंत इन डारन में फूल और यही तो हनुमान जी ने भी बिभीशन जी को संसार दिखा दिया जैसे महात्मा जी ने उस बालक से काक उठ देख लिया संसार बालक खोला क्या हमारा है देख लिया